न इधर न उधर, सीधे मुद्दे पर नजर। क्या है आज की खबर? आप देखना शुरू कर चुके हैं न्यूज़ 18 आपके पुनीत के साथ। लड़के हैं, गलती हो जाती है, ये बयान तो आपको याद ही होगा। तो आज इस बयान का जिक्र क्यों हो रहा है? इसलिए हो रहा है क्योंकि एक बार फिर से एक लड़की अपने साथ होने वाली ज्यादती को लेकर आवाज उठा रही है। पहले अयोध्या और अब कन्नौज। ऐसा लगता है कि लड़कियां कहीं सुरक्षित ही नहीं रही। अयोध्या में जो हुआ वो अभी ठंडा भी नहीं पड़ा था, एक और मामला आ गया। कोई इस पर हैरान हो सकता है और कोई इसे संयोग बता सकता है, लेकिन बात तो यह है कि आरोप दोनों ही मामलों में समाजवादी पार्टी के नेताओं पर लगा है। उसी पार्टी के नेताओं पर जिनके मुखिया ने कभी कहा था, लड़के हैं, गलती हो जाती है। बयान देने वाले तो इस दुनिया में नहीं, लेकिन वो लड़के, या ये कहें कि न जाने ऐसे कितने अनगिनत लड़के हैं जो नेताजी के बयान के मुताबिक गलती पर गलती किए जा रहे हैं। कन्नौज वाला मामला समझ लीजिए। समाजवादी पार्टी के नेता nawab singh yadav को पुलिस ने पकड़ा है उसी के डिग्री कॉलेज से। आरोप यह है कि nawab singh yadav एक किशोरी से छेड़छाड़ कर रहा था, रेप की कोशिश भी कर रहा था। इसका वीडियो भी सामने आया जिसमें एक कमरे में nawab singh yadav, पीड़ित लड़की और उसकी बुआ मौजूद थी। अब ये nawab singh yadav है कौन, इसकी कुंडली क्या है और क्या कुंडली बताती है, ये हम आपको बताते हैं। nawab singh yadav समाजवादी पार्टी का नेता बताया जा रहा है। खास बात यह कि अब जब ये मामला खुल गया तो इस पर भी बहस हो रही है कि nawab singh yadav अब पार्टी का नेता है कि नहीं है। आएंगे इस पर किसने क्या कहा है इस मामले में, लेकिन उससे पहले ये जानिए कि nawab singh yadav की कुंडली क्या कहती है। पुलिस ने जब जांच की तो पता चला कि nawab singh yadav के खिलाफ 15 मुकदमे दर्ज हैं। इसमें बलवा, लूट, मारपीट, धोखाधड़ी, अपहरण यानी कि किडनैपिंग, सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने के साथ ही जानलेवा हमला करना, छेड़छाड़ करना, गुंडा एक्ट और तो और पॉक्सो एक्ट में भी मामले दर्ज हैं। लेकिन इतने सारे मुकदमों का सामना कर रहे नवाब सिंह के साथी या कहें समर्थक ये कह रहे हैं कि ये सब तो राजनीति से प्रेरित है। Crime कुंडली आपने जान ली, अब अगर इनका रसूख जानेंगे तो शायद आप भी माथा पीट लेंगे। रसूख कुछ ऐसा है कि कन्नौज में नाबालिग से रेप की कोशिश के आरोप में पुलिस ने जिस समाजवादी पार्टी के नेता को गिरफ्तार किया, वो आरोपी नवाब सिंह समाजवादी पार्टी के प्रमुख akhilesh yadav का करीबी और उनकी पत्नी डिंपल का सांसद प्रतिनिधि रहा है। इतना ही नहीं, nawab singh yadav को जब समाजवादी पार्टी की सरकार प्रदेश में हुआ करती थी तो मिनी सीएम कहा जाता था। आप समझ सकते हैं कि कितना रसूख नवाब सिंह का उस वक्त होगा।
अब आते हैं कि मामला खुला कैसे। तो मामले से जुड़ा एक वीडियो सामने आया जिसमें सपा का पूर्व ब्लॉक प्रमुख nawab singh yadav बिस्तर पर बैठा हुआ है। उसने पैंट भी नहीं पहन रखी है। उसके सामने एक महिला बैठी हुई है। इसी मौके पर पुलिस दाखिल होती है और नवाब सिंह को गिरफ्तार कर लेती है। ये वीडियो nawab singh yadav के ही चंदन सिंह डिग्री कॉलेज का बताया गया। इस मामले में पुलिस ने पॉक्सो एक्ट समेत गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करते हुए पीड़िता का मेडिकल भी कराया है। जानकारी के मुताबिक तिरवा इलाके की रहने वाली पीड़ित अपनी बुआ के साथ नौकरी मांगने के लिए nawab singh yadav के चंदन सिंह डिग्री कॉलेज गई थी। बुआ का यह आरोप है कि नवाब सिंह ने मेडिकल कॉलेज में नौकरी दिलवाने की बात कही थी। बुआ का यह भी कहना है कि वो थोड़ी देर के लिए मौके से हटी तो नवाब सिंह ने भतीजी से रेप की कोशिश की। जैसे ही वो पहुंची तो उसका विरोध किया और डायल 112 को खबर कर दी। पुलिस को बताया गया कि 15 साल की नाबालिग अपनी बुआ के साथ आरोपी के कॉलेज में नौकरी मांगने गई थी। आरोप यह है कि बुआ जब टॉयलेट के लिए गई उसी दौरान nawab singh yadav ने जबरदस्ती नाबालिग के कपड़े उतरवाए। इसके बाद देर रात मौके पर पहुंची पुलिस ने nawab singh yadav को गिरफ्तार कर लिया। हालांकि वीडियो में जो दिखाई दे रहा है उसके मुताबिक यही महिला जो आरोप लगा रही है वो nawab singh yadav के सामने आराम से बैठी हुई दिखाई दे रही थी और जब पुलिस उससे ये सवाल कर रही थी कि वो कौन है तो महिला ने कुछ जवाब नहीं दिया और पीड़ित लड़की से अपना मोबाइल मांगकर वो वहां से हट गई। जब ये कार्रवाई चल रही थी तब जिले के एसपी खुद यहां पर मौजूद थे और उन्होंने बताया कि करीब 1:30 बजे के आसपास 112 पर कॉल आई थी। इसके बाद यह कार्रवाई करने के लिए पुलिस रवाना हुई थी और आरोपी को बाद में हिरासत में ले लिया गया था। हालांकि nawab singh yadav की गिरफ्तारी की खबर के सामने जैसे ही आई खबर, वैसे ही समर्थकों का हुजूम अगले दिन इकट्ठा हो गया थाने के सामने, रविवार के बाद सोमवार को। लेकिन पुलिस ने इन लोगों को समझाया बुझाया, वहां से हटाया। अब अपडेट यह है कि nawab singh yadav को पुलिस ने कोर्ट में पेश किया, जहां से उसे 14 दिन के न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। इस मामले में पीड़िता का मजिस्ट्रेट के सामने बयान दर्ज होना बाकी है। हालांकि इस पर सियासत अपने चरम पर पहुंची हुई है। आरोपी के समाजवादी पार्टी से जुड़े होने को लेकर नेता निशाना साध रहे हैं, तो समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता उदयवीर सिंह ने कन्नौज की घटना पर कहा है कि जिस नेता पर यह आरोप लगे हैं वो नेता समाजवादी पार्टी से उसका कोई लेना देना नहीं है, वो कई साल पहले ही अपना रिश्ता पार्टी से तोड़ चुका है। वो आगे ये भी पूछ रहे हैं कि क्या ये बात सच नहीं कि कन्नौज के बीजेपी नेताओं के साथ ही पिछले कई सालों से वो नेता घूम रहा था, टहल रहा था। उन्होंने ये कहा है कि भारतीय जनता पार्टी खुद को बचाने के लिए हर जगह समाजवादी पार्टी में ही कमी ढूंढ लेती है।
दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए। और उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी की सरकार है, कानून का राज है, कोई भी गलत करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी और किसी को भी कितने ही पहुंच रखता हो, चाहे वो मिनी मुख्यमंत्री रहा हो, कहा जाता रहा हो, चाहे वो अपने को अफलातून हो, कानून अपना काम करेगा, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
क्या वजह है सर सपा में ही इस तरह के प्रकरण ये लगातार सामने आ रहे हैं? पहले अयोध्या में सेम प्रकरण, अब कन्नौज में सेम प्रकरण, वो भी नाबालिग
अब तो ये बात सपा के नेताओं से पूछिए कि भाई सपाइया क्यों आ रहे हैं। <laughs> ये बात, ये बात तो सपा के लोगों से पूछिए।
नाबालिग
अब सपा के नेता तो आ, अयोध्या के मामले पर नार्को टेस्ट कह रहे थे कराने के लिए ना, तो यहाँ हाँ डीएनए टेस्ट कराने तो यहीं उठे करा लें, यहाँ भी डीएनए टेस्ट करा लें।
डीएनए डीएनए।
भारतीय जनता पार्टी की नीति है चोरी और सीना जोरी। जिन जिस व्यक्ति का नाम आ रहा है वो समाजवादी पार्टी से बहुत दिन से असंतुष्ट है और भारतीय जनता पार्टी के लोकल नेता, वहाँ के पूर्व सांसद, उन सबसे बहुत अच्छी मित्रता और व्यवहार है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, पुलिस उनके साथ है, पास है। जो न्याय संगत कार्रवाई है, नियमानुसार कार्रवाई है, वो भारतीय जनता पार्टी को करनी है। समाजवादी पार्टी को घेरने का क्या मतलब है? क्या एडवांस में कुछ लिखा है? क्या उस पर पहले से कोई मुकदमा है? जिसने जो किया है उसको वो कानूनी रूप से फेस करेगा। अगर किसी को गलत भारतीय जनता पार्टी फंसाती है तो हम जरूर आवाज उठाते हैं। किसी समाजवादी पार्टी के लीडर ने डिफेंड तो किया नहीं। भाजपा दोस्ती करे, भाजपा चुनावों में इस्तेमाल करे लोगों का, और भाजपा के आंतरिक संघर्ष में लोग फंसें और उसके बाद समाजवादी पार्टी का नाम लें। कितने दिन छुपेंगे समाजवादी पार्टी के नाम के पीछे? किसने रोका है पुलिस को और योगी आदित्यनाथ को? करें अपनी कार्रवाई।
हालांकि मंगलवार को सपा नेता nawab singh yadav के डिग्री कॉलेज से फॉरेंसिक टीम ने सबूत भी इकट्ठा किए और वहां से सैंपल लिए जहां से उसे पकड़ा गया था। इधर सियासत की अगर बात कर लें तो भले ही समाजवादी पार्टी ने अपनी ही पार्टी के पूर्व ब्लॉक प्रमुख nawab singh yadav से खुद को अलग कर लिया, लेकिन सपा नेता जूही सिंह ने यह भी सवाल उठाया कि जब पीड़ित लड़की 15 साल की थी तो वो किस तरह की नौकरी की तलाश में गई थी। साथ ही उन्होंने यह भी कह दिया कि अगर लड़की के साथ छेड़छाड़ हुई है तो लड़की को न्याय मिलना ही चाहिए। जूही सिंह ने यह भी कहा कि हम नार्को टेस्ट और डीएनए टेस्ट की भी मांग करते हैं। हम ये भी मांग करते हैं कि किसी पर भी आरोप लगाने से पहले ठोस सबूत होने चाहिए और अगर कोई साजिश है तो साजिश में कौन-कौन शामिल है, इन लोगों को भी सजा मिलनी चाहिए। न्याय सभी के साथ होना चाहिए।
उधर कन्नौज के सपा जिलाध्यक्ष मोहम्मद कलीम खान ने इस मामले में लेटर जारी कर दिया और nawab singh yadav को सपा का नेता नहीं बताया। लिखा कि वो पार्टी का नेता नहीं है, इसलिए उसका नाम पार्टी से ना जोड़ा जाए। वो बीते पांच सालों से पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल था। इस मामले में यूपी के मंत्री ओम प्रकाश राजभर ने कहा है कि घटना जो हुई है दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, कानून व्यवस्था राज्य में है और किसी को भी मामले में बख्शा नहीं जाएगा, उचित कार्रवाई की जाएगी। समाजवादी पार्टी नेता कथित अयोध्या गैंगरेप की घटना के आरोपियों का डीएनए टेस्ट कराने की मांग कर रहे थे, उन्हें यहां भी डीएनए टेस्ट कराना चाहिए। वैसे कुछ दिनों पहले ही अयोध्या से ऐसा ही मामला सामने आ चुका है और यहां पर भी समाजवादी पार्टी के नेता मोइन खान पर एक 12 साल की बच्ची से रेप की घटना को अंजाम देने का आरोप लगा। अयोध्या के पूरा कलंदर थाना इलाके में यह घटना हुई थी, जिसमें न केवल मोइन खान बल्कि उसके साथी राजू ने बच्ची से रेप किया, यह आरोप लगा और उसका वीडियो बनाकर कई बार उससे घिनौनी हरकत की। इसका खुलासा 29 जुलाई को हुआ था, जब बच्ची 2 महीने की गर्भवती हो गई थी। पीड़िता की मां ने बताया था कि जब हम शिकायत लेकर चौकी पर गए तो दरोगा ने हमसे कहा कि राजू का नाम रखिए लेकिन दूसरा नाम हटा दीजिए। फिर एसपी के दखल के बाद हमारा मामला लिखा गया। वैसे इन मामलों को लेकर सपा प्रमुख Akhilesh yadav ये कह चुके हैं कि कुकृत्य के मामले में जिन पर भी आरोप लगा है उनका डीएनए टेस्ट कराकर इंसाफ का रास्ता निकाला जाए, न क-, न कि केवल राजनीतिक आरोप लगाकर सियासत की रोटी सेकी जाए। भले ही सपा इस मामले में खुद को अलग करने की कोशिश करे, लेकिन यह तो तय है कि आने वाले वक्त में इस पर सियासत और परवान चढ़ेगी, क्योंकि अयोध्या का मामला हो या कन्नौज का मामला हो, दोनों ही मामलों के आरोपियों की तस्वीर बड़े-बड़े नेताओं से लेकर पुलिस वालों तक हर किसी के साथ नजर आ गई।